नमस्कार दोस्तों काधियांस किचिन में आपका स्वागत है आज हम बहुत ही जटपट और फटाफट वाली टेस्टी रसमलाईगी रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर करने वाले हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है तो इसे बनाने के लिए हमने यहां पर प्रेश ब् ग्लास का यूज कर रहे हूं कोई भी कुकी कटर या कटोरी से भी हम इसे राउंड शेप में कट कर सकते हैं और जो कार्णर से वह मैंने मिक्सी में चर्न कर लिया है और यह आप देख सकते हैं यह अच्छे से चर्न हो चुका है और वो ब्रेट करम्स हम यूज करेंगे हमार रबडी को जबर्दस गाडा बनाने के लिए और मैंने यह आप लिया है अपी 100 ग्राम मावा और यह मैंने घर पर ही बनाया है दूद को गाडा करके हम बना सकते हैं और इसे आप फ्रीजर में स्टोर करके भी रख सकते हैं लॉंग टाइम के लिए फ्रीजर में यह खराब और जब भी यूज़ करना होता है बस बाहर निकाल के से नॉर्मल कर लिए और फिर यूज़ करें इसमें मैंने थोड़ा सा दूद डाल करें अच्छे से चर्ण कर लिया है और यह गाडा सा पेस्ट तयार हो चुका है तो इससे हम बनाएंगे रबडी और यह रबडी जबर तो लग बग तीन चम्मच मैंने चीनी डाल दिये हैं और कुछ केसर के धागे डाल देंगे जिससे बहुत ही जबरदस इसमें फ्लेवर आ जाएगा और साथी साथ कलर भी बहुत अच्छा आएगा तो एक बर ही हम मिक्स करेंगे और इस प्रोसेस आज हम माइक्रोवेव करे करेंगे तो चीनी थोड़ी सी डिजॉल नहीं हुई है थोड़ी सी रह गई है अब इस टाइम पे मैस में डाल रही हूं ब्रेड क्रप्स जो हमने इसके ब्रेड को चर्न करके तयार कर लिया था यह डालने के बाद में हम अपने पसंद केसमें ड्राइफूट्स डाल सकते है इससे अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा तो मैंने यहां पे थोड़ी से काजू बादम और पिस्ता डाल दिये हैं और इसके बाद में बस हम इसे मिक्स करेंगे और वापस से हम इसे माइक्रोवेव कर लेंगे फुल पावर पे 900 वाट का मेरा माइक्रोवेव है तो दो मिनिट मैं इसे वापस से माइक्रोवेव कर लूँगे और एक बरी हम मिक्स करके देख लेते हैं तो यह थोड़ा सा और हमें थिक करना है तो मैं एक मिनिट के करीब और इसे माइक्रोवेव कर लूँगे तो टोटल हमने पांच मिनिट इसे माइक्रोवेव कर लिया है और यह आप तोड़ा सा केवडा एसेंस यह ऑप्शनल है इससे बहुत ही अच्छी खुश्पू आती है रबडी बहुत ही टेस्टी बनती है तो बस दो तीन डॉप सी हमें डाले हैं या फिर हम इलाईची का पाउडर भी डाल सकते हैं अब यह जो रबडी है इससे आप कुलफी भी बना स तो यह आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद में यह और अच्छा थिक हो जाता है गाड़ा हो जाता है तो बस अब हमने ले लिए हैं ब्रेड के राउंडल्स और इसे हम डिप कर लेंगे इस गाड़ी सी रबडी में और सर्व कर लेंगे प्लेट में और इस तरीके से बा तरीका है और यह भी बहुत ही डिलिशेस बनती है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राइ कीज़ेगा और इसे फ्रिज में रखके ठंडा ठंडा अब जब सर्व करेंगे तो यह बहुत टेस्टी लगेगा ड्राइ फ्रूट्स डाल देंगे ताकि यह बहुत ही लाइक जरूर कीजिएगा शेयर करें इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स ने और कमेंट करके जरूर बताएगा आज की रेसिपी आपको कैसी लगी तो फ्रेंड्स इस तरह की एजी वाली रेसिपी हमारे चानल पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अरूर दबाय थैंक यू वर वाचिंग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग् झाल करेंग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्